हेलो, आपका स्वागत है LS Food Life में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Chicken Biryani. इजी और सिंपल वे में बनाएंगे और इसे आप इजीली अपने घर में बना सकते हैं। और इसमें हम मसाला कम यूज़ करेंगे, यानी कि मसाला का क्वांटिटी कम होगी और इसे स्पाइसी बिल्कुल नहीं बनाएंगे। कभी-कभी ऐसा होता है ना, बच्चों को स्पाइसी Chicken Biryani पसंद नहीं होते, तो इसलिए मैंने सोचा कि उन्हें इस बार बच्चों के लिए कुछ बनाया जाए, लेकिन स्पाइसी नहीं, बहुत ही कम मसाला में इसे हम बनाएंगे जो कि बच्चों को भी पसंद आए। तो चलिए आज की मज़ेदार Chicken Biryani recipe को शुरू करते हैं। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Chicken biryani के लिए मैंने 700 ग्राम चिकन ले लिया है और चिकन को मैंने बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और चिकन का पीसेस को मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं कटवाया, यानी मीडियम साइज़ के है। अगर आपको Chicken biryani के लिए बड़ा या छोटा चाहिए तो आप चिकन बड़ा या छोटा कटवा सकते हैं। और इसे हम मैरिनेट नहीं करेंगे, ये ऐसे ही बनाएंगे। अगर आप चाहे तो इसे मैरिनेट करके फिर Chicken biryani बना सकते हैं, लेकिन मैरिनेट करके बनाने से उसका स्वाद अलग होती है और बगैर मैरिनेट किया, किया हुआ Chicken biryani उसका स्वाद अलग है। अगर आप मैरिनेट करके Chicken biryani बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। तो चलिए चलते Chicken biryani बनाने की प्रोसेस में। 2 से 3 टेबलस्पून वाइट ऑयल डाल देंगे और साथ ही इसमें हम डालेंगे 2 से 3 टेबलस्पून सरसों का तेल। मैं सरसों का तेल और वाइट ऑयल मिला के बना रही हूँ, मतलब कॉम्बिनेशन करके बना रही हूँ। आप चाहे तो सरसों का तेल या फिर वाइट ऑयल दोनों में से एक तेल से बना सकते हैं, लेकिन मिक्स करने से इसका टेस्ट भी अलग हो जाती है और फ्लेवर भी अच्छा आता है। आप बना के देखिए इस तरह से दोनों तेल मिला के। और खड़ा मसाला में मैंने ली है एक इलायची, ये छोटी इलायची है। अगर आपके पास छोटी इलायची है तो आप डाल सकते हैं या फिर आप बड़ी इलायची यूज कर सकते हैं। 2 तेजपत्ता, 2 से 3 लौंग, 2 सूखी मिर्ची और 2 से 3 ब्लैक पेपर यानी कि गोल मिर्च और 1 इंच दालचीनी और आधा चक्रफूल। अगर आपके पास चक्रफूल है तो डालिए या फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो खड़ा मसाला को हम तेल में डाल देंगे और साथ ही डालेंगे 1 छोटे चम्मच जीरा। आप चाहे तो जीरा स्किप कर सकते हैं, लेकिन जीरा का जायका बिरयानी में अच्छा लगता है। और 2 से 3 कटा हुआ प्याज डाल देंगे। तो इसे हम 1 से 2 मिनट पे लो टू हाई फ्लेम पे प्याज को हम भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे अदरक का लहसुन। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब कर दें। तो जैसे कि मैंने कहा था, 1 से 2 मिनट के बाद इसमें हम डालेंगे अदरक का लहसुन। तो एक बड़े चम्मच अदरक का लहसुन डाल देंगे। मैं अदरक और लहसुन को क्रश कर लिया यानी कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो अदरक और लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अदरक और लहसुन को हम अच्छी तरह से भून लेंगे प्याज के साथ, ताकि जो अदरक और लहसुन का कच्चापन है वो चला जाए। तो आप देख सकते हैं अदरक लहसुन और प्याज हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। तो इसमें हम डालेंगे टमाटर। ये करीब 2 टमाटर हैं और टमाटर को मैंने लंबाई में काटा है। आप चाहे तो बारीक या फिर आप टमाटर प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं।
एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद अनुसार यूज़ करें। नमक स्वाद अनुसार डालें। मसाला डालने के बाद मसाला को हम अच्छी तरह से टमाटर और प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे। लेकिन इसमें हम कुछ और भी इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, मतलब बिरयानी मसाला। आप चाहे तो पहले डालें या फिर बाद में भी आप बिरयानी मसाला डाल सकते हैं। तो मैं पहले डाल रही हूँ। एक चौथा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और साथ ही डालेंगे बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला मैं डेढ़ चम्मच यूज़ कर रही हूँ, यानी कि 1.5 टीस्पून बिरयानी मसाला यूज़ कर रही हूँ। बिरयानी मसाला आप किसी भी ब्रांड की यूज़ कर सकते हैं। तो बिरयानी मसाला और गरम मसाला को मिला दे और इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और इसे हम ढक के कुक कर लेंगे। तो एक से दो मिनट के लिए लो हीट पे छोड़ देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए और जो मसाला हमने यूज़ किया उसका कच्चापन थोड़ा चला जाए, मतलब वो ना रहे। तो एक से दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला। आप देख सकते हैं टमाटर टमाटर सॉफ्ट हो चुका और मसाला का कलर भी कितना बढ़िया आया है। तो इसमें हम डालेंगे चिकन। चिकन को हम अच्छी तरह से मसाला के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे 95% कुक कर लेंगे, मतलब पूरा हमें सॉफ्ट नहीं करनी है क्योंकि इसमें हम चावल भी यूज़ करेंगे। चावल मैंने पहले ही बना के रखी है और मैं चावल नॉर्मल चावल यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो बासमती चावल भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मसाला अच्छी तरह से चिकन के साथ मिक्स हो चुका है। इसे हम ढक के 20 से 25 मिनट लो हीट पे, मतलब लो टू मीडियम में हम इसे कुक कर लेंगे और इसे आप बीच बीच में चलाते रहें ताकि चिकन जले ना। 20 से 25 मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला। आप देख सकते हैं चिकन 95% सॉफ्ट हो चुका है। अगर आपको लगता है चिकन सॉफ्ट नहीं हुआ, मतलब थोड़ा कच्चा है, तो आप 1-2 मिनट और ढक के इसे कुक कर लें ताकि चिकन थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। आप देख सकते हैं कलर भी बहुत अच्छा है चिकन का और चिकन 95% सॉफ्ट भी हो चुका है। तो इससे ज़्यादा हमें सॉफ्ट चिकन को नहीं करनी क्योंकि चावल के साथ भी चिकन को थोड़ा कुक करेंगे, इसलिए इससे ज़्यादा अगर कुक करेंगे तो चिकन बहुत ज़्यादा मतलब सॉफ्ट होंगे, जो कि उतना अच्छा नहीं लगेंगे बिरयानी में। तो इसमें हम डालेंगे चावल और आप देख सकते हैं चावल को मैंने पहले ही बना के रख दिया था और ये नॉर्मल चावल है। आप चाहे तो बासमती राइस भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप घर का चावल से भी बना सकते हैं। और चावल को हम इस तरह से फैलाएंगे और मैं चावल का दो लेयर बना रही हूँ, आप चाहे तो एक लेयर में भी बना सकते हैं। चावल डालने के बाद इसमें हम डालेंगे चिकन और चिकन को मैंने थोड़ा उठा लिया था ताकि मैं बाद में भी चावल को ऊपर चिकन दे सकूं। चिकन डालने के बाद इसमें हम डालेंगे प्याज और आप देख सकते हो प्याज को मैंने गोल काट लिया है। आप चाहे तो लंबाई में काट के भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है मैंने गोल में काटा है तो आपको भी गोल काट के देनी है। तो प्याज डालने के बाद इसमें हम फिर चावल डालेंगे। चावल को अच्छी तरह से फैला देंगे चिकन के ऊपर और फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को थोड़ा इस तरह से डालें, इसमें अच्छा भी लगता है और आपको पसंद है तो डालें या फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे तीन से चार हरी मिर्ची। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है व तीखा आपको ज़्यादा चाहिए तो आप हरी मिर्ची कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन बिरयानी में हरी मिर्ची का जायका बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ ही इसमें हम डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच फूड कलर। मैं रेड कलर यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास दूसरा कोई कलर है तो आप यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच घी डालेंगे, यानी कि वन टेबलस्पून घी डालेंगे। बिरयानी में घी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपको पसंद है घी का फ्लेवर बिरयानी में तो आप डालिए या फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन आप डाल के देखिए घी से बिरयानी का टेस्ट बहुत ही अलग होती है। फिर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए लो टू मीडियम हीट पे ढक के कुक कर लेंगे ताकि जो इंग्रेडिएंट्स डाली है वो अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए, यानी कि घी का फ्लेवर बिरयानी में अच्छी तरह से आ जाए। तो 15 से 20 मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला, आप देख सकते हैं बिरयानी बन चुका है। लेकिन अब हम क्या करेंगे, इसे हल्के हाथों से थोड़ा मिक्स कर लेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप मिक्स करें या फिर आप ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मिक्स हो चुका है और आप देख सकते हैं इसमें मसाला बहुत ही कम यूज़ किया, बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा और ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो गए। तो इसे आप फटाफट बना के सर्व कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी। तो बिरयानी हमारा तैयार है, यानी कि बन चुका है। तो गैस हम बंद कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो चलिए चलते सर्व करने की प्रोसेस में। जैसे कि मैंने शुरू में ही बताया, मैं मसाला बहुत ही कम यूज़ किया, आप आपने देखा है, और ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं बनाए ताकि बच्चों को भी पसंद आए। टाइम भी नहीं लगा और ज़्यादा तामझाम भी नहीं किया, बहुत ही सिंपल तरीके से इस बिरयानी को मैंने बनाया। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई सजेशन है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो इस बिरयानी को आप इंजॉय कीजिए। तो चलिए अब हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.